हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग सीखने जा रहे हैं बिल्कुल बेकरी वाला cake banana. बिल्कुल बेकरी वाला डिज़ाइन बनाएंगे, बिल्कुल रंग बिरंगा सुंदर सा cake बनाएंगे। चलिए, और हाँ, इसमें आज जो cake की वीडियो है इसमें नई चीज़ ये है कि हम लोग टर्न टेबल पर ना रोज़ फ्लावर भी बनाना सीखेंगे। तो जैसे अक्सर मैं आपके लिए कुछ ना कुछ नया लाने की कोशिश करती हूँ, तो ये भी वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर बेस तो मैंने तैयार करके रखा हुआ है स्पॉन्ज, लेकिन यहाँ पे क्रीम तैयार नहीं किया था, तो क्रीम तैयार कर रही हूँ। फ्रेंड्स, जो भी मेरे दोस्त क्रीम बनाना सीखना चाहते हैं व्हिप क्रीम परफेक्टली, तो मेरे वीडियोस देखिए, पहले मैंने डाला है अपने चैनल पर, तो बहुत से वीडियोस हैं। गर्मी में भी व्हिप करने का तरीका मैंने बतलाया है और आप उस उन वीडियोस को देखकर आपको बहुत हेल्प मिलेगी व्हिप क्रीम बनाने में। यहाँ पे देखिए दो चॉकलेट स्पॉन्ज तैयार किया हुआ था, तो दोनों स्पॉन्ज है लेकिन एक ही का बनाना है, एक मैं बाद में उसका डिज़ाइन लेकर के आऊँगी। आधा किलो में हमारा cake यहाँ बनने जा रहा है। तो कोई भी प्रेमिक्स आप इस्तेमाल कर लीजिए, जो भी चॉकलेट प्रेमिक्स आप पसंद करते हैं वो इस्तेमाल कर लीजिए। यहाँ पे चॉकलेट गनाश भी बना के रखा हुआ है और ये भी फ्रेश क्रीम है जो छोटे वाले कटोरे में है, तो हम लोग इसको पहले इस्तेमाल कर लेंगे। और चॉकलेट स्पॉन्ज अगर आधा किलो के लिए आप लोग बनाते हैं ना, तो 145 ग्राम प्रेमिक्स सही रहता है हमारे आधा किलो cake के लिए। और यहाँ पर आप लेयरिंग में देखिएगा कि क्रीम हम लोग कितना लगाते हैं कि आधा किलो का हमारा cake बनता है। बहुत ज़्यादा थिक लेयर नहीं लगाना है, बहुत पतला भी लगाएंगे तो ठीक नहीं लगेगा। तो इस तरह से आप देखिए और सीखिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग शुगर सिरप को डालने के बाद क्रीम को लगा रहे हैं और क्रीम की कुछ इतनी मोटी लेयर हम लोग रखेंगे, देखिए। और क्रीम को लगाने के बाद हम लोग यहाँ चॉकलेट गनाश डाल रहे हैं। तो यहाँ मैं मॉडे चॉकलेट का इस्तेमाल कर रही हूँ और मॉडे चॉकलेट के इस्तेमाल से ही मैं गनाश बनाई हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप गनाश में चाहे तो अमूल फ्रेश क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं या दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और बहुत से लोग व्हिप क्रीम भी इस्तेमाल करते हैं। अगर आप करते हैं तो कर लीजिए फिर वो। और यहाँ पर देखिए हम लोग क्रीम डालने के बाद फिर से गनाश डाल रहे हैं। तो लेयरिंग में हम लोग गनाश और क्रीम डाल रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ चोको चिप या चॉकलेट चॉप करके भी डाल सकते हैं बीच में। और इस तरह से हम लोग इसको क्रम कोट कर लेंगे और क्रम कोट करने के बाद यहाँ फाइनल आइसिंग कर लेंगे। तो अक्सर मैं अपने वीडियोस में दिखलाती हूँ कि लेयरिंग कैसे की जाती है, तो इसीलिए मैंने थोड़ा स्पीड में चला दिया आज वीडियो को, क्योंकि अक्सर मैं बतलाती ही रहती हूँ कि कैसे लेयरिंग में क्या-क्या डाल रही हूँ, तो इसलिए वीडियो लंबी ना हो जाए बस इसीलिए। और यहाँ पर क्रीम को लगा के हम लोग पैलेट नाइफ से कर लेंगे चिकना, और पाइपिंग बैग से जब आप क्रीम लगाते हैं ना तो आपको बहुत ईजी रहता है चिकना करने में और टाइम आपका बचता है।
इस तरह से देखिए बहुत जल्दी हो जाता है। और यहाँ पे स्क्रैपर से कर लेंगे चिकना और पूरा हम लोग आइसिंग करने के बाद देखिएगा इसमें कितना सुंदर सा हम लोग इसमें कलर डालेंगे, बिल्कुल रंग बिरंगा हमारा आज cake बनेगा। इस तरह से चिकना करने के बाद हम लोग है ना पैलेट नाइफ का यूज़ करके ही कल, कलरिंग करेंगे। पूरे क्रीम में कोई कलर मिलाने की ज़रूरत आपको नहीं है। देखिए यहाँ पे व्हिप क्रीम थोड़ा सा लगा हुआ है ना पैलेट नाइफ में, इसको मैं साफ़ नहीं कर रही हूँ, इसमें कलर पकड़ने में आसानी होगा। और फ्रेंड्स कोई ज़रूरी नहीं कि पूरे क्रीम में कलर मिक्स किया जाए। और यहाँ पर बेबी पिंक कलर ले रहे हैं, तो इस तरह से कलर करते हैं ना तो आपका कलर भी कम लगता है cake में, और ज़्यादा कलर भी डालना अच्छा नहीं है cake में। और यहाँ पर देखिए ग्रीन कलर, तो इस तरह कम कलर के साथ हम लोग cake को ना कलर कर सकते हैं। यहाँ ग्रीन कलर है जो पेपिलोन का है, और पहले जो मैंने डाला वो बेक हेवन का था, बेबी पिंक कलर, तो दो दो बूंद जैसे मैं डाल रही हूँ देखिए। और यहाँ पर मेरे पास येलो कलर लिक्विड ही है, इसलिए मैं लिक्विड को ही यहाँ लगा दे रही हूँ। तो जैसा जैसा कलर मेरे पास था मैंने इस्तेमाल किया। आपके पास जेल कलर है तो पूरा जेल कलर ही इस्तेमाल कर लीजिए, और कलर भी आप दूसरा दूसरा चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए तीनों कलर यहाँ पर डालने लगाने के बाद अब हम लोग इस पैलेट नाइफ को लेकर के कुछ इस तरह से फैलाएंगे। लेकिन मुझे ना, मैंने क्या किया कि कलर को दूर दूर ऊपर तक लगा दिया, मतलब cake हमारा थोड़ा सा हाइट में कम हो रहा है और मेरा पैलेट नाइफ थोड़ा ज़्यादा ऊंचा चला जा रहा है, तो तीनों कलर वहाँ आ नहीं पा रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सामने सामने कर दिया देखिए। और यहाँ पर अब हमारा तीनों कलर बिल्कुल सही से आएगा। देखिए इस तरह से देखिए आपको पीला रंग भी मिलेगा, हरा रंग भी मिलेगा और लाल रंग भी मिलेगा। ठीक है, तो अभी लाल रंग पता नहीं क्यों नहीं आ रहा है, थोड़ा सा कलर डालते हैं अच्छे से, और ग्रीन के ठीक ऊपर मैं डाल रही हूँ। ठीक है, अब देखिए हमारा तीनों कलर आएगा, तीनों को हम लोग ऐसे घुमाते हुए ना लगा देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर लाल भी आ गया, हरा भी आ गया, पीला भी आ गया। इस तरह से हम लोग ना हल्का सा पैलेट नाइफ को दबाते हुए लगाते हुए चलेंगे, ऐसे घुमा देंगे। तो इस तरह से शेड के साथ हमारा कलर लग रहा है। देखिए आप यहाँ कोई दूसरा कलर भी चूज़ कर सकते हैं, जो जो कलर आपको पसंद हो। और यहाँ पर हल्का सा हम लोग चला देंगे स्क्रैपर बिल्कुल सीधा करने के लिए। और स्क्रैपर चलाने के बाद ये हो जाएगा इधर से बिल्कुल स्मूथ। ये देखिए बस अभी कुछ नहीं करना है, इधर पैलेट नाइफ को लेंगे, कलर तो लगा ही हुआ है हमारा पैलेट नाइफ में, तो बस हल्का सा शेड ऐसे हम लोग दे दे रहे हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से ऊपर भी ना हम लोग शेड को दे दे रहे हैं, बिल्कुल ना वाइट अच्छा नहीं लग रहा था ऊपर इसीलिए। और कलर अभी यूज़ नहीं किया, उसमें जो कलर लगा था बस उसी से काम हो गया। अब cake को मैंने फ्रीज़ में रख दिया है, और जैसे मैंने बोला कि टर्न टेबल पर आज हम लोग रोज़ बनाएंगे, तो ये रहा रोज़ बनाने वाला हमारे पास नोज़ल, बड़े साइज़ का है और पतला वाला रहेगा आपको ऊपर और मोटा वाला जो हिस्सा है वो रहेगा नीचे, ठीक है। तो आज हम लोग टर्न टेबल पर ही बनाना सीखेंगे, ये आपके लिए भी नया होगा, ये मेरे वीडियो पर नया है। और फ्रेंड्स आज हम लोग नेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जो रोज़ बनाने वाला जो नेल आता है ना उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो देखिए कितनी आसानी से आप टर्न टेबल पर भी रोज़ बना सकते हैं। बस आपको ना घुमाना है हाथों से टर्न टेबल को, और आपको मतलब कि ये पत्तियाँ बनाना है एक हाथ से। देखिए ऐसे बनाने के बाद हम हम लोग इसमें पर्पल वाला कलर को, डस्ट वाला कलर जो आता है एडिबल वाला, उसको डाल देंगे। एक हमारा हो जाएगा पर्पल। तो रंग बिरंगा cake है भाई, तो हमारा रोज़ भी रंग बिरंगा ही रखूँगी मैं। तो यहाँ पर देखिए इस बार क्या किया ना मैंने, बेस थोड़ा सा पतला दे दिया। चलिए कोई बात नहीं, हम लोग इसमें बना लिए, लेकिन बाद में मेरे को बाद में लगा कि बेस थोड़ा पतला हो गया था, लेकिन फिर भी बन गया। देखिए आपको टर्न टेबल को हाथ से घुमाना है और एक हाथ से घुमाना है और एक हाथ से आपको पहले जो पेटल होता है, गुलाब की पत्ती होती है, उसको बनाना है पंखुड़ी को। इस तरह से मैंने एंड किया और इसमें मैं डालूँगी रेड कलर। तो वो हो गया हमारा पर्पल कलर का, यहाँ हो जा रहा है हमारा रेड कलर का। देखिए कितना सुंदर नज़र आ रहा है। तो यही डस्ट वाला कलर लेके रख लीजिएगा ना, तो आपको बहुत ईजी होगा, आपको क्रीम में कलर मिला मिला के बनाने की ज़रूरत नहीं है। दो तीन डब्बा रख सकते हैं अगर ज़्यादा ऑर्डर नहीं रहता है तो। बहुत सारा डब्बा खरीद के मत रख लीजिएगा फ्रेंड्स, अगर ऑर्डर ज़्यादा नहीं रहता है तो बेकार में आपको बर्बाद होगा। और देखिए यहाँ पर अभी बेस को थोड़ा सा मैं चौड़ा करूँगी इसमें, तो यहाँ पर देखिए इसको चौड़ा कर देंगे ना तो बहुत अच्छे से हमारा जो जब हम लोग फ्लावर बनाएंगे तो वो एडजस्ट रहेगा। देखिए अब मैं थोड़ा धीमा करके आपको दिखला रही हूँ। और ये तीसरा वाला रोज़ में देखिए इस तरह से उठा, आपको पत्तियाँ बनाते जाना है और हाथों से टर्न टेबल को घुमाते जाना है। तो फ्रेंड्स जुड़े रहिएगा, नेक्स्ट बार मैं दूसरे तरह का रोज़ लेके आऊँगी जो कि हम टर्न टेबल पर ही बनाना सीखेंगे। यहाँ पर येलो कलर हम लोग डाल दिए और वो वाला ना बहुत इजी तरीके से बनता है वो रोज़, बस घुमा देना होता है। तो वो वाला भी मैं लेकर के आऊँगी, मुझे भी सीखना है अच्छे से उसको, और जब मैं सीख जाऊँगी अच्छे से आपको भी ज़रूर आपको मैं सिखलाऊँगी, आपको मैं दिखलाऊँगी, आप भी बनाइएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग बिल्कुल बेकरी वाला cake बना के आज रेडी कर रहे हैं, रंग बिरंगा खूबसूरत सा cake. तो देखिए यहाँ ज़्यादा कलर भी इस्तेमाल नहीं हुआ है। और यहाँ पर देखिए तीनों रोज़ को हम लोग यहाँ लगा रहे हैं। तो थोड़ा सा इस तरफ घसक गया था तो कुछ नहीं, बस आराम से उठाइए और बीच में कर दीजिए कुछ इस तरह से। देखिए हो गया। अब देखिए बीच में हो गया तीनों रोज़ हमारा, लाल रंग का हो गया और पर्पल कलर हो गया और येलो कलर हो गया।
अब मैंने यहाँ पर पत्ती बनाने के लिए वी शेप में कट कर लिया है पाइपिंग बैग को और क्रीम भर लिया और इससे हम लोग मोटी मोटी पत्ती बना रहे हैं।
और।
तो वी शेप का कट ना थोड़ा चौड़ा से लगाया, चौड़ा करके बड़ा करके मैंने लगाया, तो जिससे ना मोटी मोटी पत्ती निकल रही है। और देखिए पत्ती हमारी बन गई और इस ये बिल्कुल वाइट लग रहा था तो वो भी अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब गोल्डन कलर का डस्ट मैं इसमें डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास ग्रीन कलर का डस्ट है आप वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे गोल्डन कलर भी अच्छा लगेगा और अगर आप नहीं भी डालना चाहते हैं तो भी अच्छा लगेगा, क्योंकि इतना कलरफुल तो हमारा ऑलरेडी cake है ही। तो bakery वाले भी जब जैसे बनाते हैं तो कभी-कभी देखिएगा पत्तियाँ वाइट वाइट रखते हैं वो, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने गोल्डन वाला छिड़क दिया इसमें और अब मैं सिल्वर वाला पूरे में शाइन करने के लिए डाल दे रही हूँ ताकि पूरा cake ही हमारा शाइन करेगा। देखिए इस तरह से हमने तैयार किया ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा cake. नीचे में बॉर्डर करने के बाद हो जाएगा कंप्लीट। तो छोटा सा कोई भी नोज़ल ले लीजिए, वाइट कलर की ही क्रीम भर ली है मैंने और इससे हम लोग बॉर्डर कर देंगे। तो देखा आपने कितना खूबसूरत तरीके से बड़ा बड़ा रोज़ हमने बनाया है और टर्न टेबल पर ही बनाया है और कितना सुंदर cake रेडी हुआ है। तो फ्रेंड्स आप भी ऐसा cake ज़रूर बनाइए, बहुत सुंदर लगता है और एक नज़र में ही ना कस्टमर पसंद कर लेते हैं ऐसे ऐसे cake को। ज़्यादातर मैंने देखा है कि बड़ा बड़ा फ्लावर, बड़ा बड़ा डिज़ाइन बहुत पसंद किया जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत सी जानकारी मिली होगी। ये बाएं तरफ आप देख रहे हैं या किटी वाला cake है और ये वाला वीडियो मैं लेकर के आऊँगी नेक्स्ट, देखते रहिएगा चैनल और ये वाला cake banana सीखेंगे। तो जुड़े रहिए मेरे साथ, हम लोग मिल के बनाएंगे हमेशा जैसे कहती हूँ ब्यूटीफुल केक्स। जी हाँ, तो मेरी भी बहुत इच्छा रहती है नया नया डिज़ाइन लेकर के आऊँ और आपके साथ शेयर करूँ। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, bye bye.